हालो हां जी रादे कृष्णा जी जह मात आते कैसे हो आप सब उमिद करती हूं कि आप अच्छे हों और अपने अपने घरों में स्वास्थ और सुरक्षित हों स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे मेरे चैनल का नाम है हिमाचली पाड़ी कल्चर तो यह दिखिए अभी शुबा शुबा का नजारा शुबा के बज़े हैं चे आरina खाना बगर बनाके और गायों का मितलब गाव साट का गामनिपटा के हम खेत को चले थे तो अभी शुबा के चे बज़े हैं और हम जा रहे थे खेत में मक्की वीजनें तो देखिए हमारे आके राश्ते कितने मतलब छोटे छोटे होते हैं ज़से हमें चलना मुश्किल कोटा है हम तो चल भी आचिते हैं पर जैसे कि हमें थाखेत और बोने हो तो विरासकी मुश्किल जाती है जैसे कि हमें थाखेत बने हो ब्हुंग Y call तो बैल हमारे ऐसे बेचार जैसे की आदमें होते हैं और इनको भी अब यहां से आदत डल गई है जाने की तो हम खेतों को जा रहे थे और इदिखियें यहां के खतरनाक रास्ते मैं और मेरे पतिदेव जी और बच्चे हम सब चले थे खेत के लिए तो इनको हमने ओ बोलते हैं जैसे कि हम मास्क लगाते हैं उसी तरकार के बैलो को भी छिकडियां बोलते हैं उसको अपने भासा में तो नहीं लाए थे इनको अगर ओ लगाए होते मूह में तो यह तक जल्दी से चले जाने थे और अब यह चरते चरते जा रहे हैं खेत के लिए अब यह तो यह वाले खेत हैं तो यह वाले खेत हैं हमारे जीर्ची औरों के हैं और यह निचले वाले हमारे हैं तो यह साथ खेत हैं हमारे यह चोटे चोटे और देखें कैसी पत्तर होते हैं हमारे खेतों के बीच में और यह बाड़ी धार शुबा शुबा का सुंदर सा नजारा तो हम पहुंच गये थे खेत में और हमने यहां पर मक्की बीजने आते हैं प्रिंस मेरे को तंग करता है बहुत और यह बात्थू तो इसका फलहार बनता है इसी ब्रात्री के ब्रत के दिने और यह है खीरे के मतलब जो हमारे घर में लोकल खीरे होते हैं तो उनके बीज ठैली में हैं मक्की और इसमें कुछ दाने उसके हैं दाल जैसे हमारे पहाड़ी राजमा होते हैं तो यह बात्थू और अब मैं इनको सबको मिक्स कर लूँगी और जैसे की तो पहले मैं मक्की बीज लेती हूं कि इनने फिर खेट की बुआए करने थी तो तो यह दिखिए मैंने सारे खेट में मक्की के दाने बीज दीए ऐसे तो हम जिसको हम केर बोलते हैं तो उसको भी करते हैं जैसे कि एक दाना बेलो के पिछे पिछे फैंकते रहते हैं फर तब खेट में बहुत सा काम था तो इसलिए मैंने ऐसे ही फैंक दिए दाने तो यह देखिए हल और मेरे पती देव जी हल को बांज रहे थे कि इस कि मतलब बेलो को जोड ना बोलते हैं अपनी बासा में तो उनको जोड रहे थे और यह मैंने बीच फैंक दिए जैसे कि हम ने को बीच में नहीं हम इनको बीच में नहीं बीच दे क्यूंकि तब मक्की हवा लगती है तो ठल जाती है इसलिए हम इधर उधर दोनों साइद में बीज देंगे ताकि इनकी बेल इधर उदर कोई चल जाए बीच में तब मक्की बच जाती है ऐसे जब हम बीच में इनको बीच दें तो बीच में बीच के मतलब हवाब गहरा लगती है तो सारी मक्की घड़ जाती है तो साइड चाइड में इनको मैं बीच दूँगी मक्की खीरे और बात्थू और पहाड़ी राजमा के दाने तो यहां पर जंगली जानबर भी बहुत होते हैं जैसे कि मुर्गे आर मौर जंगली मौर तो यहां पर खसली गयरा कम ही होती है पर खेतों को तो हमें मतलब खेतों की बुआई तो करने ही पड़ती है तो बच्चे को में बुर्गे की इन पत्थों को उठाए जैसे की खेत में पत्थों के आरे है कॉपकॉन की इसी तो ऐसे उत्ते हैं सिदाने और यह बाफ्थों को पहले बोलते हैं तो हमारे की जब अकाल बगएरा परता था तो हम बाफ्थों और कॉद्दा भी होता है एक तो यह खेत के भी कॉद्दा और यह पहाड़ी राजमा बालगी बोलते हैं इनको अपनी भासा में तो कॉद्दा होता था जैसे की आकाल बगएरा परता था तो उसको मतलब अनास तो हमारा हर साल खराब हो जाता है जैसे की हमारे मक्की बगएरा होती है तो यह एक साल तक ही चलती है मक्की भी और गेहुं भी पर जैसे की यह बाफ्थू और कॉद्दा होता है तो यह 100 साल तक खराब नहीं होता तो जैसे की कई बार अकाल बगएरा पड़ ज कि तोर पर काम तो ही दिशी हमारे खेत कितने छोटे चोटे शोटे और इधर उदर से जोदते हैं को और होर्ब करता है इसकी को दाल्तों पास को दाली बोलते हैं हम इसको अपने भासा में तो तो इससे खनने पड़ती है, इसकी खनाई करने पड़ती है, और हमारे यहां पर भूंद से पत्थर होते हैं, खेतों के बीच में, जो छोटते हैं, और कुछ तूक्डी से खनाई करने पड़ती है, तो यह अगे जैसे दिवार जैसे दिखाई दी रही है इससे औरली तरफ को है हमारे खेट और परले वाली साइट को है हमारे तायस सुझी के तो इन्हों ने भी यहां पर बीज दिया है दाले बगहरा और हम भी यहां पर कुछ मक्की बीजेंगे और कुछ दाले बगहरा और जैसे की पेड के निचे जैसे हमारे खेटों में पेड होते हैं तो वहां पर भशल बगहरा बहुत कम होती है तो वहां पर हम चरी बीज कि यूंकि वहां पर मक्की बगएरा कम ही होती है और हवा लग जाती है तो हवा से सारी ढ़ल जाती है मक्की तो हमारे यहां पर ऐसा होता है कि ट्रक्ट बगएरा हमारे यहां पर चावता नहीं है क्यूंकि हमारे खेतों के बीच में पत्तर होते हैं तो हमें बेलो से ही खेतों की बुआई करने पड़ती है और यह हमारे गाउवालों के खेतों देखिए इननमें बीच बीच से चला बोलते हैं हम इसको अपनी भासा में तो दिया है जैसे कि बरसात में ज्यादा पानी हो जाता है तो इससे चला जाता है ऐसे अगर हम इस चला बोलते हैं हम इसको अपनी भासा में इसको ना दे तो स तारे जैसे हमने पशों के गोवर की खाद फैंकी थी, तो वो सारी पानी के साथ भह जाती है, इसलिए हमें ऐसे मतलब जाड़े करने पड़ते है था सारे खेत में और iba अब मै आ गई थी, उपर फाले खेतों मैं, नीचे हमने लुद हमने नीचे वाले खेतों तो इसमें हमने चरी बीज़ दी और यहां पे जैसे की हो थी मतलब इसको अपनी बासम है जिससे मेरी बेटी तोड़ रही थी इसको मिटी की और यहां पे थे अंजीर यहां पे पत्थरों पे वह थी अंजीर की पुद्धा तो यह देखे पक चुके हैं अंजीर और मैं आगे थी सबसे उपर वाले खेट में और मैंने गायों के लिए हर अजारा भी ले लिया है ले लियां यहां पर खेट में ही और सारा चरी बगएरा की ठेख लिया और मक्की बगएरा की यह पानी था बोतल में तो अब हम नीचे का काम निप्टा के सबसे उपर वाले खेट में आ गये थे और काम तो अभी निप्टा नहीं है कि इसमें हमें भी ऐसे ही चले करने पड़ेंगे जैसे कि मैंने नीचे दिखाए थे पर आज इतना की इतना ही काम होगा क्योंकि अब बच्चों की ब्लास बगएरा भी लगेगी तो नौ साड़े नौ बजे का टाइम है और तम इनको भी काम करवाना पड़ेगा घर जाके तो इस काम को मैं करूंगी साम को आ करके मतलब तीन चार बजे के बाद और यहां पी भी यह दिखी मेरी बेती आपको दिखा रही थी डाड़ू मितलब अना दाने के पेड़ लिए यहां पी तूज मैं तोड़ दिया ओना आ हैं यहां पी डाड़ू और बच्चे हैं तो छोटे-छोटे लग जाते हैं खाने जैसे कीफा लगते हैं आधे को रेकि हमारे के से पत्तर मैं पर पत्रों के नीचे ऑगा wrap तो ने अपने गायों के लिए यह ले रही थी क्योंकि आज को जरने भी किसी नेने मुति cantically बी किस ने ले जाना था क्योंकि मैं भी खेट में थी और बच्चों के पास मैं उनको जोड़ नहीं सकती क्योंकि उनको मतलब हमारे यहां पे खतरनाग पहाड़िया हैं तो गिरने का डर रहता है तो आज मेरी गाय घर में ही थी तो उनके लिए हरा घास भी ले रही थी मैं यहां पे और देखिए हमारे खेत तो खेतों के बीच के पत्थर देख लीजिए आप भी और यहां पे थोड़ा थोड़ा ब्यालों से करते हैं बुआई और इदर उदर से हमें खुद इसकी खनाई करने पड़ती है तो ऐसे खितों में तो दुआ ही करने भी बहुत ही मुश्किल होती है तो यहां पी बियूण बोलते हैं जिसको अपने भासन है और गाही बड़े चाह से खाती है तो उसकी पौदा था एक तो उसमें लगी थी एक बेल जैसी मैं उसको निकाल रही थी और यह देखिए हमारे यहां के खतरनाक रास्ते और यह हमारे नीचे सड़क तो हमारे खेत यहां पर बहुत ही पहाड़ी बेया हैं और नीचे को बहुत बड़ी-बड़ी खाई आएं तो यह लिया जैसे कि हमने मतिरवेरा के 20 लाए थे और देखिए हैं हमारे खेत तो इससे उपर को है हमारे खेत और है चार पांच खेत तो तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो प्लीज लाइक करें शेयर करें कमेंट करें और मेरी चैनल क को सस्क्राइब करें आपका कीमती पन्य लेने के लिए धन्यवाद हम मिलेंगे किसी नहीं वीडियो के साथ अब तक के लिए बाय बाय सथ्रेदा घुशत रहिए और अपना ध्यान रखिएगा कि आं भी ए मैं भी मॉर्वेड ए हुआ